खबर होशंगाबाद से है। कलेक्टर धनंजय सिंह के निर्देश पर खनिज विभाग अवैध रेत उत्खनन, परिवहन और रेत माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है। उल्लेखनीय है कि रविवार को जिला खनिज अधिकारी शशांक शुक्ला की मौजूदगी में खनिज निरीक्षक अर्चना ताम्रकार और उनकी टीम ने रायपुर बांद्राभान में नर्मदा नदी में हो रहे अवैध उत्खनन पर कार्रवाई की थी, जिसमें खनिज विभाग ने करीब 100 घन मीटर अवैध उत्खनन का प्रकरण बनाया था, जिसमें अवैध उत्खननकर्ता बांद्राभान निवासी अश्विनी वर्मा के विरुद्ध देहात थाने में भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ उन्यासी, आईपीसी 1860 की धारा 431, 432, आईपीसी की धारा चौरासी और सार्वजनिक संपत्ति नुकसान निवारण अधिनियम की धारा तीन के तहत एफआईआर दर्ज की गई। इसी क्रम में सोमवार को जिला प्रशासन खनिज विभाग की संयुक्त टीम ने ग्राम जासलपुर में भूमि मालिक देवीराम पिता गंगाराम खसरा नंबर छह सौ अंठानवे बटे पाँच रकबा एक दशमलव एक चार एक में अवैध उत्खननकर्ता ज्ञान सिंह निमोदा और अन्य के विरुद्ध दो सौ चौवन घन मीटर रेत का अवैध उत्खनन का प्रकरण बनाया। वहीं अवैध उत्खननकर्ता द्वारा बनाए गए पहुंच मार्ग को जेसीबी मशीन से अवरुद्ध कर नष्ट किया। इसी प्रकार जासलपुर में खेत मालिक नीलिमा पत्नी स्वर्गीय जगदीश खासरा नंबर छह सौ इक्यानवे बटे एक के खेत से अवैध उत्खननकर्ता राहुल करैया और अन्य पर अवैध उत्खनन किए जाने पर एक हजार दो सौ पचपन दशमलव पाँच घन मीटर का अवैध उत्खनन का प्रकरण और रास्ता देने वाले भूमाफियाओं के विरुद्ध भी प्रकरण कायम किया है। इसी प्रकार जासलपुर में ही पीली करार की और अवैध उत्खनन किए जाने हेतु बनाए जा रहे मार्ग को जेसीबी से नष्ट किया। इन सभी रास्तों से सात से आठ फीट की गहरी खाई खोदी गई, जिससे रेत के अवैध उत्खनन पर प्रभावी नियंत्रण किया जा सके। इसी प्रकार ग्राम बरखेड़ी, बांद्राभान, मगरिया, तवापुल के पास नंदिनी गौशाला, घानाबड़ में भी रेत खदान तक पहुंचने वाले मार्ग को खनिज निरीक्षक पुष्पेंद्र त्रिपाठी राजस्व टीम के द्वारा मौके पर जेसीबी मशीन की सहायता से अवरुद्ध कर नष्ट किया गया। वहीं अवैध उत्खननकर्ता कौन है, सूत्रों की माने तो उत्खननकर्ता के नामों का खुलासा न करने में भी कोई बड़ा खेल हुआ है। वहीं सूत्र बताते हैं कि अवैध उत्खननकर्ता में कुछ कथित छुटभैया नेता सहित खबर बीज और खनिज विभाग से जुड़े एक निचले स्तर के अधिकारी भी भूमिका भी संदेह के घेरे में आ रही है। इसकी जनचर्चा जोरों पर है। खनिज अधिकारी शशांक शुक्ला ने बताया कि ग्राम जासलपुर में कार्रवाई जारी है और अन्य स्थानों पर भी कार्रवाई जारी होगी। जिला प्रशासन की अवैध उत्खनन पर संयुक्त कार्रवाई में खनिज अधिकारी शशांक शुक्ला, खनिज निरीक्षक अर्चना ताम्रकार, पुष्पेंद्र त्रिपाठी, देहात टीआई हेमंत श्रीवास्तव, ग्रामीण तहसीलदार शैलेंद्र बडोनिया, नायब तहसीलदार ललित सोनी, कृष्णकांत सहित राजस्व खनिज टीम मौजूद रही। होशंगाबाद से संवाददाता मुकेश दुबे की खास रिपोर्ट।